हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं प्रावक्ता राजीव शुक्ला के आरोपों पर पलटवार करते हुए कहा कि शुक्ला ने वसुंद्रा सरकार के कारियों को लेकर जूटी और बेतु की बयान बाजी की है। की बयान बाजी करने के कारण कॉंग्रेस का शीष, नेत्रत्व और सभी कॉंग्रेस नेता मानसिक रोगी हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि राजस्थान विधानसभा चुनाव में कॉंग्रेस को प्रदेश की जनता सबक सिखाएगी। खुद के चुनाव लड़ने या बड़े नेताओं के चुनाव लड़ने पर शिखावत ने कहा कि बीजेपी में व्यक्ति माइने नहीं रखता, यहां पार्टी चुनाव लड़ती है। कार्यकरता पार्टी को चुनाव लड़वाते हैं। टिकेट वितरन को लेकर शिखावत ने कहा कि फिलहाल दिल्ली स्थेथ पार्लिमेंटरी बोर्ट मन्थन कर रहा है। किसको टिकेट मिलेगा? यह बोर्ट दे करेगी। इस अफसर पर शिखावत ने आज शुरू हो रहे संपरक अभ्यान के लिए बीजेपी के कारेकरताओं में जोश भरने के लिए संदेश भी दिया। आपको बता दे कि कॉंग्रेस के राष्ट्रिय प्रावक्ता राजीव शुकला ने गुरुवार को जैपुर में स्थान को बिमारू प्रदेश बनाने का आरोप लगाया था। साथ ही सड़क बधाल होने और किसानों की दुर्दशा होने का भी आरोप लगाया था। होने वाला है। और इस अभियान में आजनी वसंद्राजी स्वयम जालावाड में आजनी गुड़ाचन दी कटारिया अपने लिवाचन चेत्र उदैफुर में आजनी इसके अतरिकते सारी मंत्री सारे सांसर्द गर्द, सारे विधायक गर्द, सारे जन्प्रतिनी दी हमारे मानिये प्रदेश अतरिक शादनी वदनलाजी सेनी सहीत बारते जन्ता पार्टी के जो लाकों करे करता है वो सब एक साथ इन तीन दिन में अपने एक निरवाचन चेत्र में बूत पर जाकर के अपने बूत में जाकर के और लोगों से संपरक करें है। जैपूर से जागरुप टीवी की रिपोर्ट